नमस्कार मेरा नाम सानुजा है और आप लाइब सिटीज देखना शुरू कर चुके हैं बतादे कि मदुवनी जिला के जो डीम है अर्विंद कुमार वर्मा ने कल BSEB क्लास 10 और BSEB क्लास 12 के जितने भी मदुवनी जिला के टॉपर्स हैं वो टॉपर्स प्रथम अस्थान से ले करके दिर्थिया अस्थान तक के तमाम टॉपर्स से उन्होंने एक सिष्टा चार मुलाकात किया भीजवल के माध्यम से आप लोग इस तस्बीर को देख रहे होंगे कि किस तरीके से अरबिंद कुमार वर्मा हैं बीच में और उसके बाद उनके दोनों तरफ स्रेनी बद तरीके से टॉपर्स हैं और उन्होंने बहुत साड़े बातों को रखा है कहा है कि हम भगवान से यही मनाते हैं यही कामना करते हैं कि आप सभी का भविष्व जो है वो बेहद उज्वल हो आप सभी समाज का नादीर बने और अपना कृत्मान अस्थापित करें साथी साथ कई बातों को साधा करते हुए कहा है कि इस बदलती युग में आप सभी बच्चों का अपना अपना धे जो है कि हमें क्या करना है वो सभी को पता है लेकिन हम सब जब class में थे तो हम अपने किशोरा आवस्था के दौरान में हम अपने आपको ये clear नहीं कर पाते थे उस समाई कि लोग ये clear नहीं कर पाते थे कि लोगों को क्या बनना है लेकिन अजिस आदूनिक युग में मोबाईल के आने के बाद आप सभी मोबाईल से कमोवेस दूरी बना करके रखें जो बच्चे उतकरिष्ट होते हैं वो अपने भविश्य को सवारने के बदले मोबाईल पर डील्स बनाने लगते हैं और अच्छे खासे बच्चे जो होते हैं वो डील्स में बरबाद हो जाते हैं साथी साथ वहां के जो उपस्ती जितने भी अभियार्थी वहाँ उपस्ति थे उन सभी के अभिभावक गणों से भी उन्होंने बातचीत करते हुए कहा कि आपके बच्चे उतकरिष्ट हैं इन्हें जो बनना है इनके राह में अठमा स्थान था दिवाकर से हमने बात्चीत किया है किया है और साथी साथ दिवाकर अपने एक्सप्रियंस को सजा कर रहे हैं कि कल किस तरीके से उन्होंने डीम सहाब से बात्चीत किया था सिश्टाचार मुलाकात का एक्सप्रियंस यह कर रहे हैं मेरा नाम दिवाकर जा है मेरी माता जी का नाम संगीत आकुमारी है इस वर्स मैंने दस्मी के परिक्षा में उत्तिर दुआ हूँ मैंने चार्ट-चार अंक लाकर पुड़े मदवनी जिली में पॉला और पुड़े राज में आठमा स्थान परा आएं और उन्होंने बारी बारी से सभी बच्चों से उनके बढ़िचाये लिया और फिर उन्होंने सभी बच्चों से बूचा कि आके क्या करना चाते जो बच्ची आके जो करना चाते थे उन्होंने उसके बारे गाड़ किया और उन्होंने बोला कि आप यह कर सकते थे इस बच्चों के वो लोनिया करवाने में मदद करेंगे और ने बैहर चुटों के बारे में बताया कि उन्ने ilवा आंगे और भरपीर मदद करेंगे कि आप लक्ष को पराप्त करें उन्हें कोई दुविदा उन्हें पराप्त होगी तो उन्होंने बोला कि आप मुझे संपर्थ कर सकते हैं अगर आपको कोई दिक्कत हो और इसके लिए मैं आप से जरूरी मिलूंगा और उसके बाद हमारी बात चिक तो सुना आप लोगों ने कि इतने भी बच्चे वहां उपस्तित थे सभी बच्चों के उज्वल भविशी के लिए डियम साहब ने कामना किया है ऐसे रिबनेटे लाइब सिटीज के साथ नमस्कार धन्यवाद